इस वीडियो में हम लोग एक question का discussion करने जा रहे हैं, जो array पर best है, जब भी आप technical round का interview दे रहे होते हो, तो mostly एक question आप से पुछा जाता है, ठीक है, काफी important question है, जो power programmer rule के लिए भी पुछा जाता है, इसके अलावा, जितने भी product best company होती है, उनमें maximum इसी type का question पुछा जाता है, ठीक है, तो एक question हमारे पास है, जो array पर best day, question क्या कर रहा है, given an array of size n-1, such that it has, it only contains distinct integer in the range of 1 to n, एक array दिया गया है, जिसका size n-1 है, इस तरह से दिया गया है, कि उसमें जितने भी elements है, सारा का सारा जो element है, distinct है, मतलब क्या, कोई भी duplicate element इसमें नहीं है, एक element एक बार ही आया है, means हर एक element unique है, ठीक है, जो एक से लेकर n-range में है, तो पूछ रहा है, find the missing element, तो इसमें जो element नहीं है, जो element missing है, उसको find out करना है, अब मैं इसको example कि तुम समझाता हूँ, तब आपको और भी चीजें हमेशा glacement में आ जाएंगी, example लग दिया गया है, जैसे input n5 है, और इने दिया है 1, 2, 3, 4, तो इसमें कौन ऐसा number है जो नहीं है, तो आपको गुसर 1, 2, 5 में, 1, 2, 3, 4, 5, इसमें 1 दिया है, 2 दिया है, 3 दिया है, 5 दिया है, 4 नहीं दिया है, तो 4 क्या है, हमारा missing number है, 4 क्या है, हमारा missing element है, और यहीं हमें find out करना है, यहीं क्या करना है, हमें find out करना है, वैसे ही हमारे पास एक दूसरा एक्जामपल है क्या दिया है एन इस इकल टू टेन एन का बेलू दस है और इसमें एल्मेंट कितना है मैं देख लेंगा वान टू ट्री फूर 5 6 7 8 8 के बाद आता है 9 9 और कि यहां 10 तो इसमें कौन सा एल्मेंट है जो नहीं प्रजेंट है तो आप बोलें सर 9 नहीं तो हमें एक ऐसा प्रोगाम लिखना है जिससे हम पता कर पाएं कि अगर मैं एरे का साइज इसमें पास करता हूं और एरे पास करता हूं तो हमें मिसिंग एल्मेंट मतलब जो एल्मेंट इसमें प्रजेंट नहीं है उसको फाइंड आउट करके हमें दे दे ठीक है मैं आसा करता हूं आपको कोशन समझ में आ गया होगा लेकिन मैं फिर भी एक बार और कोशन आपको समझाता हूं जैसे देखो मैं अगर कोई भी उजर 5 साइज का लेकर एरस दीता और उसमें नमबर हfendimर ओता है 123 और 5 और जो नमबर है यहां मिस्नी है तो आप बतीन है तो आप गोलोगो की अब रह यहां प्रजेंट नहीं है ठीक है तो question आपको समझ में आ गया होगा मैं अभी आपको इसका algorithm लिख कर दिखाता हूँ और फिर मैं प्रोग्राम इसका ट्रेक्टिकल लिख कर आपको run करके दिखाऊंगा ठीक है कर दो अपने से लिखो अगर अपने से नहीं होता है फिर वीडियो को देखना और आपका solution अगर मेरे solution से different होता है तो आपको comment करना है कि आप किस approach के help से बनाएं तो मैं क्या करूँगा मैं देखूँगा कि इसमें one two three five चार नंबर है और हमारे पास नंबर जो दिया है five दिया है और близleri आप फॉर हमारा नंबर हिस्वसमित नश्री फोर नंबर है मैं मान देकले हैं मैं होगा और जो नमबर यहां दिया है चार नमबर दिया है इसका सम कितना है ग्रते ना को दिया है सारा का सम कितना है 15 और तो नंबर यहां दिया है इस में स्कुalas और उसका सम निकालने के बाद जो नमबर हमारे array में दिया है उसका मैं सम निकालूँगा और माइनस कर दूँगा तो हमारा जो नमबर बाकी रह गया है वो हमारा नमबर आ जाएगा मैं आसर करता हूँ आपको समन में आ गया होगा अभी मैं चलूँगा अपने देव C++ compiler में और वहां आपको कोड करके दिखाऊंगा कि चीजे कैसे काम कर रही है ठीक है तो मैं चलता हूँ देव C++ compiler में और आपको कोड करके दिखाता हूं तो देखो सबसे पहले मैं क्या लिखूँगा इसका जो header होता है यह लिखना काफी जरूवी होता है तो आपको यह तो लिख और अगर आप अपने से बना लेते हैं तो आपको कमेंट करना है मैं आपका एप्रोच देखना चाहता हूं कि आप किस तरीका से सोचे है और आपका एप्रोच कैसा है ठीक है तो मैं यहां लिखूँगा इंट में और इसी के साथ मैं क्या लिखूँगा यहां return 0 में यहीं कर लूँगा और इसा साथ कितना में लिखूँगा और इसमें हमारा क्या क्या दिया है तो आप लोग सब 1 दिया है 2 दिया है 3 दिया है 5 दिया है 3 के बात मैं यहां कोमा दूँगा और 5 ठीक है और मैं क्या करूँगा इसी को मैं एक फंसर में कॉल कर दूँगा जैसे फंसर म अब मैं चलूँगा उपर और इस फंशन को मैं क्या करूँगा जो कॉल करूँगा तो इसका डिफनेशन में लिखूँगा तो मैं लिखूँगा यहां इन्ट एन इंट्व में नेच्टरल नबर किसे निकालते हैं एन इंट्व एन ब्लुस वं उसके बाद यहां नंबर ऑफ एलमेंट्स है इसका हम सब निकाल लेंगे और फाइप के सम में से एक पर फोब लुप लएवालिए मैं क्या कर् Warning और यहां लिकु गूगा इंट इपल जीलो सत पार वह इसमें दिएंप रहे प्लस प्लस थेखें रिफट नहीं इन प्णीर कम लाइद तो alrededor इंट लिए यहां कर लेता हूं ठीक है और यहां में करूँगा स्प्लस इकल टू एरे आप आई एस प्लस इकल टू एरव पाई इसको मैंने हरे के लिए जोड़ दिया और मिझे रिटर्न क्या करना होगा मैं रिटर्न करूंगा अधि गया करना है इसका सम अभाद है उसका सम मैं उसका व्यक्ता मैं buffalo करण यह करो अब मैं क्या करता हूं एक चीज़ आपकर करऊंगा और मैं यहां फूर डाल लेता हूं पोर और मैं गंट्रोल पर से करता हूं अब मैं देता हूं क्या आउट पड़ता है तो देखो अब हमारा आउटविटा क्या आ गया थिया मतलब क्या कि One Two here यहां थ्री मिसिंग है फोर फाइब वन से लेकर फाइब तक शारा का सारा है इसमें कौन नहीं है त्री नहीं है तो आई तिंग आपको कुछेस अमन्हें आ गया होगा और इसके रिगार्डिंग कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट कर सकते हैं और वीडियो आपको सच में सब्सक्राइब कर लो और और प्लेलिस्ट में बहुत चारा वीडियो पढ़ा है अब जाओ जाकर देखो और कोई भी सुझाओ है तो आप कमेंट कर सकते हो हमने मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नहीं कंसेप्ट के साथ तिल दन कीप सपोर्टिंग एंड कीप एक्स्प लुरिंग